Diler Purvanchal में आपका स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में जौनपुर जिले के मल्हनी विधानसभा से समाजवादी पार्टी के लोकप्रिय नवनिर्वाचित विधायक लकी यादव के बारे में आप सभी को बताएंगे। लकी यादव का जन्म 15 नवंबर 1990 को जौनपुर जिले में हुआ। इनके पिता का नाम स्वर्गीय पारसनाथ यादव है। लकी के पिता यूपी की राजनीति के बड़े दिग्गज नेता थे और वह कई बार पूर्व मंत्री भी रह चुके थे। उनके पिता को पूर्वांचल का मिनी मुलायम कहा जाता था। यूपी की राजनीति में उनकी तूती बोलती थी। लकी यादव के माता का नाम स्वर्गीय हीरावती देवी है। इनकी माता पूर्व ब्लॉक प्रमुख रह चुकी हैं। उनकी माता बरसठी से ब्लॉक प्रमुख रहती थी। लकी यादव ने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से बीए की पढ़ाई किया है। आपको बता दें कि राजनीतिक परिवार से ताल्लुक़ रखने के चलते शिक्षा ग्रहण करने के बाद लकी यादव अपने पिता के साथ राजनीतिक व सामाजिक रूप से सक्रिय हो गए। वह 2005 में जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़े और वह जीत गए। इसके बाद लगातार लकी यादव क्षेत्र में सक्रिय रहे। 2007 में उनके पिता पारसनाथ यादव ने मुलायम सिंह यादव से कहकर लकी यादव को मड़ियाओं विधानसभा से टिकट दिलाया, लेकिन इस चुनाव में लकी यादव को हार का सामना करना पड़ा। लकी यादव ने अपने प्रतिद्वंदी को कड़ी टक्कर दिया, लेकिन वह 1500 वोटों से चुनाव हार कर दूसरे स्थान पर रहे। आपको बता दें कि लकी यादव के परिवार में सभी लोग किसी न किसी पद पर हैं। तीन भाइयों में लकी यादव सबसे बड़े हैं। लकी के छोटे भाई का नाम ओम यादव और सबसे छोटे भाई का नाम वेद यादव है। लकी यादव के छोटे भाई ओम यादव की पत्नी बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के साले साधु यादव की बेटी हैं। पारसनाथ यादव का राजनीति में बड़ा दबदबा था। यूपी से लेकर दिल्ली तक उनका बड़ा कद माना जाता था। आपको बता दें कि ओम यादव की पत्नी अर्चना यादव वर्तमान में बरसठी से ब्लॉक प्रमुख हैं। वहीं लकी यादव की पत्नी पुष्पा यादव जिला पंचायत सदस्य हैं। लकी के छोटे भाई ओम यादव भी जिला पंचायत सदस्य हैं। इस तरह परिवार में सभी लोग किसी न किसी राजनीतिक पद पर काबिज हैं।
लकी के पिता पारसनाथ यादव का यूपी की राजनीति में इतना बड़ा दबदबा था कि वह सात बार विधायक, तीन बार मंत्री और दो बार जौनपुर जिले से सांसद चुने गए। उनका पूरे पूर्वांचल में बड़ा जनाधार था। अपने पिता की तरह लकी यादव क्षेत्र में काफ़ी सक्रिय हुए और वह काफ़ी लोकप्रिय नेता के तौर पर जाने जाते हैं। 2015 में लकी यादव दूसरी बार जिला पंचायत सदस्य हुए। इस बार उनके पिता ने अपना पूरा ताकत लगा दिया कि ताकि उनका पुत्र लकी जिला पंचायत अध्यक्ष बन जाए, लेकिन लास्ट समय पर उनके टिकट कट गया, जिसके चलते से उनका यह सपना भी टूट गया। पारसनाथ यादव का सपना था कि उनका पुत्र उनके सामने विधायक बन जाए। 2017 में पारसनाथ यादव जौनपुर से विधायक चुने गए। इसके बाद 2020 में पारसनाथ यादव का निधन हो गया और सारी जिम्मेदारी लकी यादव के सर पर आ गई। लकी यादव ने अपने पिता की राजनीति को आगे बढ़ाने का सोचा और 2020 मल्हनी विधानसभा उपचुनाव में लकी यादव समाजवादी पार्टी की तरफ से विधायक चुने गए। लकी यादव ने बाहुबली धनंजय सिंह को चुनाव में मात दिया और वह साढ़े चार हजार वोटों से विजयी हुए। लकी यादव का पूरे जौनपुर में काफ़ी दबदबा माना जाता है। अपने पिता के राजनीति के चलते वह जौनपुर में काफ़ी लोकप्रिय हैं और वह युवाओं के काफ़ी चहेते कहे जाते हैं। उनके साथ कई गाड़ियों का काफिला भी चलता है और सभी गाड़ियों पर युवराज लिखा हुआ होता है। तो ये रहे दोस्तों मल्हनी से समाजवादी पार्टी के लोकप्रिय दबंग नवनिर्वाचित विधायक लकी यादव। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप लोग हमें ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Diler Purvanchal को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।